नमस्कार दोस्तों, मैं राकेश कुमार राय और चुन्ना आपका स्वागत करता हूँ। और आ, आज का जो टॉपिक है वो है वेन आरेख यानी वेन डायग्राम। तो वेन डायग्राम में आपको इस तरह के सवाल मिलते होंगे। तो सवाल को देखते हुए हम लोग उसको पूरा डिटेल में जानेंगे, ठीक है। उसके बाद इसका प्रैक्टिस सेट करेंगे। तो चलिए मैंने इसको पूरा लेकर आया हूँ और पूरा डिटेल में इसको बताऊँगा आपको। जैसे एक सवाल आप देखिएगा कि नीचे दिए गए निर्देश में तीन शब्द दिए गए हैं, उन शब्दों के आपस के संबंध को समझते हुए सही आरेख का चयन कीजिए। 18 वर्ष से कम आयु के बच्चे मतदाता सूची में नामांकित व्यक्ति मतदान कर चुके व्यक्ति व्यक्ति। तो इस तरह का सवाल आता है। पुरुष लड़के और फुटबॉल खिलाड़ी, यानी पुरुष लड़के भी हैं और फुटबॉल खिलाड़ी भी हैं। चूना, सीमेंट और ईंट। तो इस तरह का सवाल आता है। तो चलिए हम लोग इसको सोल्व करेंगे, लेकिन पहले पूरा डिटेल में समझेंगे। तो डिटेल में समझने के लिए हमको एक एक पॉइंट जानना होगा। देखिए, वेन आरेख परीक्षण विभिन्न समूहों के आपसी अंतर का आकृति का माध्यम से पहचानने की योग्यता जांचने के लिए की जाती है। जो भी स्टूडेंट होते हैं कितनी कुशलता से आरेख के माध्यम से आपसी समूह की जो वस्तुएँ होती है पहचान कर पाता है, उसके बारे में बताया जाता है इसमें। तो चलिए इसको पूरा देखते हैं कि संबंध का प्रकार कैसे जांचा जाता है। आप देख सकते हैं पूर्ण संबंध, यदि दो शब्दों में पूर्ण यानी सभी का संबंध बन रहा हो, ठीक है ना, यदि दो शब्दों में सभी का संबंध बन रहा हो तो उनका आरेख इस प्रकार बनेगा। कैसे बनेगा उसको आप देख सकते हैं। सबसे पहले जैसे शेर और मांसाहारी दिया हुआ है, ठीक है, तो चूंकि सभी शेर मांसाहारी होता है, यहाँ पर सभी के बारे में चर्चा हो रहा है, तो सभी शेर मांसाहारी होता है, तो सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, सबसे पहले हम मांसाहारी का डायग्राम बनाएंगे और शेर को उसके अंदर रख देंगे। ये ये हो जाएगा मांसाहारी, ये हो जाएगा शेर, जैसे इसमें बनाया गया है, ठीक, ये संबंध का हो रहा है। और कुछ जो होता है आंशिक संबंध, ठीक है, आंशिक संबंध का सवाल इस तरह बनता है कि यदि दो शब्दों में आंशिक यानी कुछ का संबंध बन रहा हो तो उनका आरेख किस प्रकार बनेगा, तो निम्न प्रकार बनेगा। जैसे कुत्ता और मांसाहारी है, तो कुछ कुत्ते ऐसे हैं जो मांसाहारी हैं, ठीक है, तो मान एक साइड में आपका मांसाहारी लिखाएगा, एक साइड में कुत्ता लिखाएगा, बीच वाला जो जगह होगा वो आ जाएगा कुत्ता है लेकिन मांसाहारी है, ये शाकाहारी हो गया और ये कुछ मांसाहारी है, ठीक है, तो कुछ मांसाहारी है। चलिए आगे देखते हैं नकारात्मक संबंध। यदि दो शब्दों में नकारात्मक यानी कोई नहीं का संबंध बन रहा हो तो उसमें उनका आरेख इस प्रकार बनेगा। चूंकि कुत्ता और शेर ले रहा है, ठीक है, तो चूंकि कुत्ता तथा शेर में कोई संबंध नहीं बनता है तो दोनों को अलग अलग बनाना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
इन आरेखों के माध्यम से ही नियम बनाए जाते हैं और इन नियमों को समझने के लिए पहले संबंध को समझना आवश्यक है। यदि तीन शब्दों में पूर्ण यानी सभी संबंध हो तो आरेख इस प्रकार बनेगा, ठीक है। जैसे ताजमहल, आगरा और यूपी है, ठीक है, ताजमहल, आगरा और यूपी है। तो इसको ध्यान दीजिए, इसमें जो, जो बनेगा वो क्या बनेगा, देखिए सबसे पहले यूपी बनेगा। सबसे पहले क्या बनेगा, यूपी। यूपी के अंदर आगरा है और आगरा के अंदर ताजमहल है, ठीक है, क्योंकि तीनों के साथ संबंध बन रहा है। चलिए, यदि तीन शब्दों में कोई संबंध कोई संबंध नहीं हो तो आरेख निम्न पर, निम्न प्रकार बनेगा। जैसे आप टेबल, कुर्सी और बल्ब ले लीजिए, ठीक है, तो टेबल भी अलग है, कुर्सी भी अलग है और बल्ब भी अलग है, तीनों में कोई संबंध नहीं बना बन रहा है तो अलग अलग बनेगा। इसको आप देख सकते हैं। यदि तीनों शब्दों में आंशिक कुछ संबंध हो तो आरेख इस प्रकार बनेगा, जैसे लेखक, गायक, लेखक, संगीतज्ञ। तो गायक, लेखक, संगीतज्ञ, तो कुछ गायक लेखक हो सकते हैं, कुछ लेखक संगीतज्ञ हो सकते हैं और कुछ संगीतज्ञ गायक हो सकते हैं। तो तीनों का आरेख इस तरह बनेगा, ये हो गया गायक, ये हो गया लेखक और ये हो गया संगीतज्ञ। यानी कुछ संगीतज्ञ जो है लेखक भी हो सकता है, कुछ गायक भी हो सकता है, कुछ लेखक संगीतज्ञ भी हो सकता है, गायक भी हो सकता है, कुछ गायक लेखक और संगीतज्ञ हो सकता है। तो चलिए, और कुछ दोनों हो सकता है, कुछ दोनों हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यदि दो शब्दों का आपे आपस में पूर्ण संबंध हो तथा तीसरे शब्द से उनका कोई संबंध ना हो तो आरेख निम्न प्रकार होगा। जैसे गाय जो है शाकाहारी है, लेकिन शेर शाकाहारी नहीं है और ये अलग हो गया, ठीक है। तो गाय सबसे पहले हम शाकाहारी लिखेंगे, उसके अंदर गाय को रखेंगे और शेर को अलग ले जाएंगे। यही यदि यहाँ पर शाकाहारी की जगह जानवर होता, जानवर होता तो इसका आरेख किस तरह बनता वो देखिए। सबसे पहले बनाते हम जानवर का, ठीक है, जानवर का बनाते और जानवर का बनाने के बाद वो क्या हो जाता है आपका शेर और गाय हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यानी जानवर में गाय भी आता और शेर भी आता। जानवर में क्या आता, जानवर में गाय भी आता और शेर भी आता, याद रखिएगा। यदि दो शब्दों का आपस में आंशिक संबंध हो तथा तीसरे शब्द से उनका कोई संबंध नहीं बनता हो तो आरेख निम्न प्रकार बनेगा। जैसे कुत्ता, कुत्ता जो है, ठीक है, कुत्ता कुछ मांसाहारी, कुत्ता कुत्ता शाकाहारी, ठीक है। देखिए कुत्ता जो होता है कुछ शाकाहारी होता है, किंतु शेर इस दोनों से अलग होता है। तो कुत्ता शाकाहारी है और शेर है, तो इसमें कैसे बनेगा देख सकते हैं। कुत्ता इस तरह बनेगा, ठीक है, और शाकाहारी इस तरह बनेगा। इसमें यानी कुछ कुत्ता शाकाहारी हो सकता है, लेकिन शेर जो है, ठीक है ना, शेर को अलग रखेंगे, शेर को अलग रखेंगे। ये शाकाहारी हो गया और ये कुत्ता हो गया, लेकिन शेर अलग है। यही अगर जानवर होता, यहाँ शाकाहारी की जगह जानवर होता तो पहले हम जानवर का बनाते, उसके बाद इसमें कुत्ता और इसमें शेर बना देते हैं।
चलिए इसके अंदर दोनों आता है। यदि दो शब्दों में आपस में कोई संबंध नहीं हो किंतु तीसरे शब्द से उनका पूर्ण संबंध हो तो आरेख निम्न प्रकार बनेगा। देखिए जैसे मैं जानवर जानवर वाला और शेर और कुत्ता वाला और गाय वाला मैंने आपको समझाया, उसी तरह ये है। टेबल और कुर्सी दोनों किससे बनता है? लकड़ी से, ठीक है। टेबल तथा कुर्सी का आपस में कोई संबंध नहीं है किंतु ये दोनों फर्नीचर में आते हैं, ठीक है। तो फर्नीचर में आते हैं सबसे पहले फर्नीचर का बनेगा, उसके बाद टेबल और कुर्सी का बनेगा, ठीक है। उसके बाद आप चलिए, यदि दो शब्दों में आपस में आंशिक संबंध हो किंतु तीसरे शब्द से इनका पूर्ण संबंध हो तो आरेख निम्न प्रकार बनेगा। जैसे माता बहन और महिला, ठीक है। तो माता बहन महिला, तो महिला क्या है? बहन भी बन सकता है, माता भी आ, माता भी बन सकता है। तो आंशिक संबंध जब रहता है तो महिला दिए, ठीक है, और उसके अंदर माता दिए और उसके अंदर बहन, यानी कुछ माता बहनें होती हैं और कुछ बहनें आपका माता होती हैं, याद रखिएगा इसको। चलिए, यदि दो शब्दों का आपस में कोई संबंध नहीं हो किंतु तीसरे शब्द उनसे उन दोनों का तीसरे शब्द से उन दोनों का आंशिक संबंध हो तो आरेख निम्न प्रकार बनेगा। कैसे बनेगा देख सकते हैं। डॉक्टर, इंजीनियर, पुरुष, ठीक है। पहले पुरुष का बनाएंगे क्योंकि पुरुष डॉक्टर भी हो सकता है, पुरुष इंजीनियर भी हो सकता है, यानी डॉक्टर तथा इंजीनियर में कोई संबंध नहीं, किंतु ये दोनों पुरुष ही हो सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। यदि दो शब्द में पूर्ण संबंध हो तथा तीसरे शब्द से उन दोनों का आंशिक संबंध हो तो आरेख निम्न प्रकार बनेगा। कैसे बनेगा? जैसे आप देख सकते हैं, कुत्ता, जानवर, मांसाहारी, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या बनाएंगे? मांसाहारी, ठीक है। मांसाहारी में जानवर आता है और कुत्ता आता है, ठीक है। चलिए, यानी सभी कुत्ते जानवर होते हैं किंतु कुछ जानवर तथा कुछ कुत्ते मांसाहारी आते हैं, इसलिए इसको इस तरह घेर के रखा है। चलिए आप देख सकते हैं पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़। चंडीगढ़ का संपूर्ण क्षेत्र जो होता है पंजाब तथा हरियाणा दोनों में आता है, पंजाब और हरियाणा में दोनों में आता है। तो इस कारण पंजाब का कुछ क्षेत्र हरियाणा में तथा हरियाणा का कुछ क्षेत्र पंजाब में आता है। तो सबसे पहले हम बीच में चंडीगढ़ लिखेंगे, उसके बाद इधर पंजाब और इधर हरियाणा, ठीक है, क्योंकि चंडीगढ़ जो है दोनों के बीच में आता है। तो आपको समझ में आ गया होगा, आपको समझ में आ गया होगा। आप देख सकते हैं ये सवाल दो नंबर कि पुरुष, लड़के और फुटबॉल, ठीक है। तो पुरुष, लड़के और फुटबॉल, तो इसमें क्या बनेगा? तो इसमें एकदम इजी है। पुरुष जो है, ठीक है, पुरुष जो है वो क्या होगा? पुरुष बन जाएगा आपका।